तो welcome back to the new reaction video. और अभी जिस वीडियो के ऊपर हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है
INDIA'S First Semiconductor Factory Begins CONSTRUCTION.
अच्छा जी, india के अंदर वैसे काफ़ी टाइम से इस पे काम चल रहा था मेक इन india की तहत, मतलब मेक इन india जो india का एक प्रोग्राम है उसके तहत सेमीकंडक्टर फैक्ट्री लगनी थी।
हम्म। हम्म।
वैसे इतना टाइम हुआ है, अभी शायद स्टार्ट हो गया है। तो लेट्स गो वीडियो के अंदर देखते हैं और तब पता चलेगा वैसे है क्या और कहाँ पे शुरू हुई है।
अभी कुछ महीने पहले ही ताइवान बेस्ड फॉक्सकॉन कंपनी ने इंडियन कंग्लोमरेट वेदांता के साथ अपने बने जॉइंट वेंचर को तोड़कर गुजरात में बनने वाले 19.4 बिलियन डॉलर्स के सेमीकंडक्टर फैक्ट्री प्रोजेक्ट को कैंसिल कर दिया था। ये एक बहुत बड़ा ब्लो था
हाँ अच्छा, मैं इसी प्रोजेक्ट का समझ रहा था, वही प्रोजेक्ट शुरू हुआ है क्योंकि काफ़ी टाइम पहले से इसके ऊपर काम हो रहा था india में कि ये स्टार्ट होना है।
हम्म। हम्म।
की सेमीकंडक्टर चिप्स मैन्युफैक्चरिंग के सपने पर। हमने भी इस विषय पर एक वीडियो बनाया था कि एग्जैक्टली क्या गड़बड़ हुई वेदांता और फॉक्सकॉन के बीच में। पर अभी रिसेंटली एक नया अपडेट आया है जहां पर American semiconductor manufacturing company Micron Technology ने india में अपने सेमीकंडक्टर पैकेजिंग प्लांट के लिए कंस्ट्रक्शन का काम भी शुरू कर दिया है।
अच्छा। ओ,
हम्म।
यहाँ इस प्लांट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए उन्होंने इंडियन कंपनी को चुना है और आज हम माइक्रॉन के इस ऑन ग्राउंड इन्वेस्टमेंट के बारे में
टाटा प्रोजेक्ट
मतलब ऐसा है ना कि india के अंदर कोई भी कंपनी आती है ना तो वो किसी और कंपनी पे ट्रस्ट करे या ना करे, टाटा पे ट्रस्ट करते हैं।
ना, लेकिन टाटा पे जरूर करती है।
उनको पता है कि टाटा एक ऐसी कंपनी है जो अपने कंट्री के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल है।
हाँ, टाटा कंपनी। हाँ।
तो म, वो टाटा के साथ मिल के शायद उन्होंने 2.75 बिलियन का प्रोजेक्ट गुजरात में
हम्म।
जानेंगे, साथ ही इस बन रहे सेमीकंडक्टर प्लांट के बारे में भी जानेंगे।
स्टार्ट किया है। वाओ।
आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और हमारे चैनल के अपडेट्स को देखने के लिए व्हाट्सएप के चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। US memory chip maker Micron Technology ने गुजरात में
माइक्रोन, हाँ ये यूएस
माइक्रॉन।
अपने बड़े सेमीकंडक्टर पैकेजिंग प्लांट का निर्माण शुरू कर दिया है।
का है।
यह भारत की पहली ऐसी फैसिलिटी है जो देश के चिप मैन्युफैक्चरिंग के इच्छाओं को बढ़ावा देगी।
आई
माइक्रॉन ने हाल ही में किए गए शिलान्यास समारोह के अंदर एक फॉर्मल अग्रीमेंट करके सानंद टाउन अहमदाबाद के पास में semiconductor assembly and test facility को कंस्ट्रक्ट करने के लिए टाटा प्रोजेक्ट्स को साथ चुना है। इस प्लांट के विकास को दो फेजेस में किया जाएगा। पहला फेज में 5 लाख स्क्वायर फीट की एक क्लीन रूम स्पेस का निर्माण होगा, जिसको लेट 2024 तक ऑपरेशनल करने के लिए शेड्यूल किया गया है।
ओके। ओ,
सोर्सेस के अनुसार पहले फेज के लिए जो खर्च आएगा क्लीन रूम बनाने के लिए वो होगा 4000 करोड़ रुपीस का।
क्लीन।
अब दोस्तों यहाँ पे क्लीन रूम में थोड़ा समझा देता हूँ होता क्या है।
चार हजार करोड़ टाटा प्रोजेक्ट आल्सो हैंडलिंग।
सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में कुछ चीजें बहुत ज्यादा जरूरी होती है, जैसे कि हो गया काफी ज्यादा शुद्ध पानी और बहुत ज्यादा क्लीन एनवायरनमेंट, क्योंकि एक छोटा नैनोमीटर लेवल का भी डस्ट पार्टिकल अगर किसी सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के बीच में आता है तो वो प्रोसेस जो है वो बिगड़ सकती है और सेमीकंडक्टर जो है खराब हो सकता है।
हाँ, डस्ट इसको खराब कर सकता है।
इनफैक्ट क्लीन रूम्स बहुत ज्यादा क्लीन नैनोमीटर लेवल पे क्लीन करने के बावजूद बहुत ज्यादा सेमीकंडक्टर चिप्स जो बनती है उसकी जो यील्ड आती है, यानी फाइनली कितने चिप्स अच्छे से बने हैं, वो रिलेटिवली 100% नहीं होती। तो आप समझ सकते हो कि ये साफ कमरा बनाना कितना
हाँ।
हम्म।
जरूरी है और ये बिल्कुल आसान नहीं होता। यहाँ पर जो क्लीन रूम्स की हम बात कर रहे हैं ये किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, फूड इंडस्ट्री या इवन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव केमिकल इंडस्ट्री से भी ज़्यादा क्लीन होनी पड़ती है।
हम्म।
आप कह सकते हो दी क्लीनेस्ट रूम्स जो है दुनिया के अंदर कभी अगर होते हैं तो वो सेमीकंडक्टर फैसिलिटीज में होते हैं और ये बनाने का काम
ओ।
ओ
जो है वो किया जाएगा चार हज़ार करोड़ के साथ में। टाटा प्रोजेक्ट प्लांट के लिए कुछ ऑपरेशनल पार्ट्स को भी यहाँ पर संभालेगी, जैसे कि चिप को पैकेज करने के लिए जो आवश्यक इंस्ट्रूमेंट्स है या इक्विपमेंट्स है उनका सोर्सिंग भी टाटा करेगी।
हम्म।
या मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को जो इस वर्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के यूएस विजिट के दौरान घोषित किया गया था कि टोटल इन्वेस्टमेंट वैसे डॉलर 2.75 बिलियन की है, जिसमें माइक्रॉन 825 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा और केंद्र सरकार अपनी सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग
नाइस
हम्म।
इंसेंटिव पॉलिसी के अनुसार लगभग 50% खर्च उठाएगी और गुजरात सरकार ने कहा है कि वो मदद करेगी लगभग 20% खर्च के साथ। माइक्रॉन फेज टू के अंदर करेगी ये कि मास स्केल पे इन्वेस्टमेंट
नाइस
हाँ।
यहाँ पे करेगी, जिसमें फेज वन की तरह ही एक फैसिलिटी का निर्माण शामिल होगा। माइक्रॉन का दोनों फेजेस में यहाँ पर निवेश जो होगा वो मिलकर 825 मिलियन डॉलर्स का होगा। और यहाँ पर ना सिर्फ ये, लेकिन इसके कारण गुजरात के सानंद में 5000 नए डायरेक्ट जॉब्स क्रिएट किए जाएंगे और आने वाले वर्षों में 15,000 कम्युनिटी के रोजगार भी स्थापित होंगे।
नाइस यार।
कंपनी के असेंबली, टेस्ट, मार्किंग और पैकेजिंग ATMP यूनिट को सानंद GIDC सेकेंड इंडस्ट्रियल एस्टेट में 93 एकर्स ऑफ लैंड पर स्थापित किया जा रहा है।
हम्म।
ये प्रोजेक्ट भारत का first one of the kind D RAM NAND assembly and test facility को
नाइस।
हम्म।
डिजाइन और कंस्ट्रक्ट करेगी। डी रैम एक मेमोरी चिप होती है जो आप जानते हो कि कई सारे डिवाइसेस में almost every single computer device के अंदर इस्तेमाल होती है, जो प्रोसेस
हाँ।
ये सेल फोन पे भी होते हैं ना इनके सेल
कोड को स्टोर करती है टेम्परेरीली।
हाँ।
और नैंड जो है वो बेसिकली हमारे जो एसएसडी के अंदर में स्टोरेज वगैरह देखने मिलता है, जो लॉन्ग टर्म हमारे पिक्चर्स, वीडियोस और बाकी स्टोरेज हो गया उसके लिए काम में आती है।
फोन इस तरह टैबलेट वगैरह। हम्म।
सानंद फैसिलिटी को ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा लीड गोल्ड स्टैंडर्ड के अनुसार डिजाइन किया जाएगा, जहां पर modern advance water saving technologies को भी इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिससे जीरो लिक्विड डिस्चार्ज सिस्टम यहां पर होगा। इससे टाटा प्रोजेक्ट की सस्टेनेबल और रिस्पॉन्सिबल कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिसेस भी डिस्प्ले होगी, जो इंटरनेशनल प्लेयर्स के सामने इंडिया को एक अच्छी रेपुटेशन क्रिएट करने में मदद करेगी।
नाइस।
यूनियन आईटी मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि माइक्रॉन के सप्लाई चेन के पार्टनर्स में इस स्थल पर यात्रा जो हमारी हो रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर वो अपना शॉप सेटअप करेंगे। सप्लाई चेन एलिमेंट्स, विशेष रूप से एज्ड केमिकल्स और गैसेस जो मैन्युफैक्चरिंग प्रक्रिया को फीड करेंगे, वे पहले से यहाँ है और वो यहीं पे सप्लाई भी की जाएगी, जिसकी वजह से वो ओवरऑल इंडस्ट्री भी बढ़ेगी। और ये शुरुआत हो सकती है देश के ब्रॉडर सेमीकंडक्टर गोल्स के लिए। या माइक्रॉन के साथ अग्रीमेंट
राइट।
माइक्रो।
होने के बाद में जो प्रोजेक्ट पे ग्राउंड वर्क शुरू हुआ है उसके अंदर 90 दिन का ही डिफरेंस है, यानी आप समझ सकते हो अग्रीमेंट से लेकर ग्राउंड वर्क में कितना कम समय लगा। करंटली भारत के अंदर चिप्स की मांग 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा है और आने वाले वर्षों में 5 लाख करोड़ के ऊपर होगी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं पर हमें ये काम करना पड़ेगा।
ओ।
एक और जो छोटी अनाउंसमेंट यहाँ पर हुई इसके साथ में वो ये भी है कि अहमदाबाद से लेकर जामनगर के बीच में जो वंदे भारत चलती है वो अब सानंद में भी स्टॉप लेगी, क्योंकि आने वाले समय में ये एक इंपॉर्टेंट एरिया बनेगा और हाई स्पीड रेल कॉरिडोर
हम्म। हाँ।
हम्म।
का वैसे भी ये हिस्सा है।
वैसे इस फैसिलिटी के तैयारी अगले साल के अंत तक पूरी होने की उम्मीद है, पर सोर्सेस के अनुसार पहले चिप प्रोडक्शन माइक्रोन की असेंबली साल 2025 के पहले क्वार्टर में शुरू हो सकती है और कुछ जो सप्लाई चेन पार्टनर्स है उनको लोकेट करने की आवश्यकता भी बची हुई है और उन सप्लाई चेन के लोगों को ढूंढने का काम गवर्नमेंट भी कर रही है।
हम्म।
जो आईटी मिनिस्टर है हमारे, उन्होंने कहा है कि जो एंसिलरी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के लिए सप्लाई करने वाली कंपनीज होंगी, यानी कोई ऐसे मशीन या
हाँ ये सीपीयू जो होता है ना इतना सा होता है,
हम्म।
ऐसी कोई चीज़ बनाने वाली जो इस एक्चुअल सेमीकंडक्टर फैसिलिटी को काम में आने वाली चीज़ें बनाएगी, उनको भी गवर्नमेंट इंसेंटिव्स देने के लिए तैयार है ताकि एक पूरा चेन डेवलप हो सके सारे पार्ट सप्लायर, सारे
यही सेमी कंडक्टर चिप्स होती हैं। इसी का तो ये एक दिल का दिल होता है पूरे कंप्यूटर का।
ये सीपीयू यानी कि ये हार्डवेयर होता है ना एक,
इक्विपमेंट, केमिकल्स वगैरह सप्लायर्स का, जो
हाँ ये पूरी पूरा सीपीयू के अंदर हार्डवेयर होती है ना, तो जो छोटी छोटी चिप्स होती हैं अलग अलग लगी, वो सारी की सारे, तो कंप्यूटर बेसिकली सारे चिप्स पे ही बना हुआ होता है, तो वो चिप्स वगैरह अब इंडिया के अंदर खुद बनाएगा इंडिया, और वो हर चीज़ में यूज़
वो। हाँ। तो हाँ, इसके बगैर कंप्यूटर किसी काम का नहीं। हाँ। हम्म। खुद बना रहे हैं, वाह।
इस इंडस्ट्री को डेवलप करने में मदद मिले।
होंगी और इनको बाहर से मंगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
करंटली हम जानते हैं कि जियोपॉलिटिकल सिचुएशन के बीच में यहाँ पर इस तरीके के इन्वेस्टमेंट्स भारत में होना एक इंपॉर्टेंट बात है और काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भी, जिसकी वजह से जो हाई एंड सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग है उसका रास्ता खुलता है।
राइट। हम्म।
हालांकि आप में से कई लोगों ने ऑलरेडी कमेंट्स में लिख भी दिया होगा कि ये मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, ये तो सिर्फ पैकेजिंग है, लेकिन जो सेमीकंडक्टर का overall manufacturing and fabrication process होता है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस एंड एक्सपेंसिव है और कहीं ना कहीं पर शुरुआत जो है सीधे सीधे वहाँ से नहीं हो सकती, एक लेवल पर होने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है वहाँ पर पैकेजिंग, टेस्टिंग, ये भी कोई छोटी इंडस्ट्री नहीं है, ये भी एक
बिल्कुल।
राइट।
बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्टेप होता है किसी भी सेमीकंडक्टर के एंड प्रोसेस में, और इसके लिए ये कहीं ना कहीं पर एक शुरुआती स्टेप होगा देश के अंदर सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम बनाने के लिए।
देखा जाए तो इसके अंदर अभी भी सारे काम यहाँ पर नहीं होंगे इंडिया में, मतलब कुछ काम होंगे और कुछ बाहर की कंट्री से आधी चीज़ें तैयार हुई भी आएंगी और कुछ यहाँ पे तैयार होंगी।
हाँ, कुछ काम होंगे बाहर की कंट्री से। हाँ। हम्म।
बट देखा जाए तो देखो चीज़ स्टार्ट तो हो रही है ना, मतलब बनना शुरू तो हो रही है, इंडिया का नाम बनना शुरू हो जाएगा, टाटा का नाम आना शुरू हो जाएगा, इस तरीके से चीज़ों के नाम, और ख़ुद इंडिया के अंदर एक चीज़ वाफर मिकदार में और उनकी अपनी चीज़ों से बन रही होगी, तो अ, कहीं ना कहीं ये चीज़ें सस्ती भी हो जाएंगी।
ये भी। हाँ, एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
इंडिया आगे चल के इस टेक्नोलॉजी को एडॉप्ट करके ख़ुद से, मतलब वो ज़ीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट तक चीज़ खुद बनाने शुरू कर देगा।
हम्म। एग्जैक्टली। जीरो से लेकर। हाँ।
तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है जो कि अ, सुनने में मतलब यही है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक स्टार्ट हो जाएगा।
बहुत। हम्म। हाँ।
तो बट ये है कि ऑलरेडी इंडिया बहुत सारे कंट्रीज से ये अ, मतलब कि इंपोर्ट कर रहा था, वो इंपोर्ट ख़त्म हो जाएगी सारी चीज़ें।
बहुत। हम्म।
खैर आने वाला टाइम इंडिया के लिए बहुत गोल्डन पीरियड है और अभी भी चल रहा है, बट आने वाला टाइम और भी बेस्ट ऑफ लक।
बहुत अच्छा आने वाला है, हाँ। हम्म।
तो वीडियो अच्छी थी, आप लोगों का इससे रिलेटेड कोई भी ओपिनियन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर हम लोग मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
हाँ। अल्लाह हाफिज।